Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं hyundai ipo का allotment status आप कब, कहां और कैसे चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ इस आईपीओ का इंपॉर्टेंट डेट बताएंगे, ग्रे मार्केट में प्रीमियम क्या चला है, ये सारा कुछ आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं hyundai ipo का इंपॉर्टेंट डेट की। तो बेसिस ऑफ अलॉटमेंट 18 अक्टूबर यानी कि आज ही है फ्रेंड्स। आज के इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि अलॉटमेंट का स्टेटस आपको कैसे चेक करना है और अलॉटमेंट आया है कि नहीं। बट फ्रेंड्स हमने इस आईपीओ में रिटेल को मना किया था अप्लाई करने के लिए, because इस कंपनी से जो उम्मीदें थी रिटेल कैटेगरी को, उस पर ये कंपनी बिल्कुल भी खरी नहीं उतरी है। बहुत ही महंगा आईपीओ इन्होंने लाया है, वैल्यूएशन बहुत ही महंगा रखा है रिटेल कैटेगरी के लिए, बिल्कुल भी यहाँ जगह नहीं छोड़ी है। पहले जो आईपीओ 1500 से 1600 में आना था उस पर भी इन्होंने महंगा करके 200 और रुपीज़ बढ़ा के मतलब 1900 रुपये के आसपास ही आईपीओ लेके आए हैं, जो कि बहुत ही कॉस्टली है और यहाँ पे रिटेल के लिए पैसा बनाना बहुत ही मुश्किल था, इसलिए हमने मना किया था। बट फिर भी अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और आपने इस आईपीओ में अप्लाई किया हुआ है तो आपको अलॉटमेंट कैसे चेक करना है अभी पता चल जाएगा। रिफंड्स की बात करें तो 21 अक्टूबर को अगर आईपीओ में अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो रिफंड आ जाएगा आपके जो भी बैंक अकाउंट है उसमें। क्रेडिट टू डीमेट अगर अलॉटमेंट मिलता है तो 21 अक्टूबर को क्रेडिट कर दिए जाएंगे। आईपीओ का लिस्टिंग डेट जो कि इंपॉर्टेंट है वो है 22 अक्टूबर, तो 22 अक्टूबर को इस आईपीओ की जो है स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग हो जाएगी फ्रेंड्स। तो ये तो बात हुई कि इंपॉर्टेंट डेट्स की। अभी सबसे पहले हम इसका GMP आपको बता देते हैं, उसके बाद अलॉटमेंट कैसे चेक करना है आपको बताएंगे। तो GMP की बात करें तो फ्रेंड्स देखिए hyundai motor ipo का GMP फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने बोला कि रिटेल कैटेगरी के लिए आईपीओ बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा, कंपनी ने बहुत ही ख़राब एक्सपीरियंस यहाँ पे दिया है रिटेल के लिए। रिटेल ने बिल्कुल भी इसको अवॉइड किया है रिटेल कैटेगरी ने। तो और इसका जो GMP चल रहा है वो माइनस थर्टी चल रहा है फ्रेंड्स, मतलब कि इसका आईपीओ का प्राइस बैंड उन्नीस सौ साठ रुपया है और ये उन्नीस सौ तीस रुपये पे लिस्ट होने वाला है as per grey market premium. और मार्केट अगर अच्छी नहीं रही तो और नीचे भी ये जा सकता है। लिस्टिंग गेन की यहाँ बात करें तो माइनस टू परसेंट यहाँ पे लॉस में जा रहा है ये आईपीओ। तो एज एक्सपेक्टेड लिस्टिंग इसकी उन्नीस सौ तीस रुपये पे होनी है। तो आई होप कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको आ, ने लगाया है अगर, तो आपको अलॉटमेंट कैसे चेक करना है वो मैं बता देता हूँ। तो अभी अलॉटमेंट चेक करने के लिए यहाँ फ्रेंड्स दो तरीके हैं। आप एक तो BSE इंडिया की साइट पे जाके चेक कर सकते हैं, वन बाय वन हम दोनों वेबसाइट पे चल के आपको चेक कर देंगे। और दूसरा जो है इनके Registrar की वेबसाइट है जो कि है के फिनटेक। तो के फिनटेक का भी लिंक और BSE इंडिया के लिंक, दोनों ही लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले BSE इंडिया की साइट पे चलते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको इक्विटी सेलेक्ट कर लेना है इशू टाइप में। उसके बाद आपको इशू नेम में hyundai motor India limited select करना है।
और यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर या अपना पैन नंबर जो है यहाँ पे फिल करना है। I am not robot पे क्लिक करके सबमिट करिए, आपको अलॉटमेंट का स्टेटस यहाँ पे शो कर जाएगा। और दूसरा तरीका है यहाँ पे फ्रेंड्स, अगर वहाँ पे आपको अलॉटमेंट नहीं दिख रहा है, not found करके दिख रहा है, तो आप यहाँ सिंपली आइए के फिनटेक की साइट पे, यहाँ पे हुंडई, यहाँ पे सेलेक्ट आईपीओ में आपको hyundai motor select करना है, जो कि अभी तक नहीं दिख रहा है। तो यस फ्रेंड्स, अभी आप अगर BSE इंडिया की साइट पे देखोगे तो वहाँ पे आपको not find करके दिखेगा, क्योंकि डाटा अभी तक अपलोडेड नहीं हुआ है Registrar की वेबसाइट पे, यहाँ पे शो नहीं कर रहा आईपीओ का नाम। जैसे ही डाटा अपलोड कर देगी कंपनी Registrar की वेबसाइट पे, यहाँ पे आपको कंपनी का नाम शो होने लगेगा। आपको सिंपली वहाँ पे कंपनी का नाम सेलेक्ट करना होगा और एप्लीकेशन नंबर, डीमेट नंबर या पैन नंबर जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आपको यहाँ पे फिल करना होगा। यूजुअली पैन नंबर आप सभी के पास रहता है, याद भी रहता है, तो आप अपना पैन नंबर यहाँ पे डालिए और यहाँ कैप्चा भरिए, सबमिट पे क्लिक कर दीजिए, आपको अलॉटमेंट का स्टेटस यहाँ पे दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स ये तो तरीका हुआ अलॉटमेंट का स्टेटस देखने का। तो फ्रेंड्स वैसे तो हमने इस आईपीओ में और मोस्ट ऑफ the channels ने में न्यूज़ चैनल्स ने भी मना किया था इस आईपीओ में रिटेल को ना लगाने के लिए। फिर भी अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और रिस्क टेकर इन्वेस्टर हैं, अगर आपने लगाया हुआ है तो लिस्टिंग डे के दिन आपको क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। बेसिकली आपको लॉन्ग टर्म के लिए अगर लगाया है तो वेट कर सकते हैं, और अगर आप रिटेल हैं तो आपको जो भी अगर थोड़ा सा भी स्टॉक ऊपर जाता है वहाँ पे आप प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं, क्योंकि लिस्टिंग पे ये और नीचे आ सकता है, क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस, इसका मतलब वैल्यूएशन बहुत हाई है। तो जब नीचे आए तो फिर आप दोबारा एंट्री कर सकते हैं। अगर आपको प्रॉफिट मिलता है तो वहाँ से, अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर तो डेफिनेटली निकल जाइएगा, वेट मत करिएगा। और आईपीओ का प्राइस नीचे आएगा तो आप खरीद लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। मार्केट भी अभी डाउन।